नमस्कार सभी को, मैं नवनीद गोतम, नवनीद गोतम's classes of physics में आप सभी का स्वागत करता हूँ और आज का lecture आपका, जैसे कि आप देख सकते हैं, B.S.E. 4th semester का है और B.S.E. 4th semester में हम पढ़ेंगे Modern Physics या Perspective of Modern Physics जिसका पूरा नाम है जो आपका part A है, ठीके जी, तो उसकी unit first start करते हैं, syllabus discussion की वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ आप सभी ने देख ली होगी, आईए, तो unit first जो है आपकी, वो है relativity, experimental background, ठीके जी हिंदी में कहेंगे, आप एक सिक्ता प्रायोगिक प्रस्ट भूमी, ठीके जी, यानि इसकी basic background है ना, आधार भूत बाते इसके आपको पढ़नी है प्रियोगों से related है ना, ठीके जी, तो relativity यानि की आप एक सिक्ता ठीके जी, तो आईए, सबसे basic topic हम पढ़ते हैं आज की class में, और वो topic आपके लिए नया नहीं है, आपने newtonian mechanics में, ठीके जी, BSE first semester में उस topic को पढ़ा है, तो उसका नाम है frame of reference, ठीके जी, तो पहली heading डालें, frame of reference ठीके जी, तो हिंदी में क्या कहते हैं, जड़त ये, जड़त वे और एजनवत वे तो इसके प्रकार हैं, हिंदी में कहेंगे निर्देश तंत्र ठीके जी, निर्देश तंत्र, clear हैं, तो frame of reference क्या होता है, आपको पता होना चाहिए, ठीके याद होगा आपको थोड़ा बहुत, आईए फिर भी समझते हैं, देखो, ये Cartesian Axis है, एक्स अक्स कहलाती है, Cartier Axis कहते हैं हिंदी में, ये Y Axis है और ये Z Axis है, ठीके जी, ये origin है, जिसे आप मूल बिंदू कहते हैं, आप इस set, ये set है, coordinate Axis का, ये coordinate Axis है, है ना, X Axis, Y Axis, जैड अक्स यादिके निर्देश अक्स हैं ये, और ये इन Axis का क तो एक, ये जो frame of reference है, ये एक set है, coordinate Axis का, है ना, यानि ये जो निर्देश तंत्र है, ये set है, समुच्चे है, है ना, ठीके जी, किसका, तो coordinate Axis का, है ना, यानि की निर्देशांग, अक्सो का, क्लियर है, जिसके help से आप किसी particle की position को determine कर सकते हो, किसी, है ना, कंड की इस् पर, इस space में है, कोई particle है, P, point पर है, ठीके जी, तो इसकी position आप ग्यात कर सकते हैं, कि ये origin से लेकर, ठीके जी, देखो, जैसे यहाँ पर है ये, हवा में है बिलकुल, ठीके जी, तो आप इसकी position का पता लगा सकते हैं, कैसे, आप यहाँ पर Cartesian Axis खिचेंगे, तो आप पत Axis पर कितनी distance पर हैं, Y Axis पर कितनी distance पर हैं, और Z Axis पर कितनी distance पर हैं, X Axis की distance, Y Axis पर distance, Z Axis पर distance, नाप लो, तो इसकी position पता चल जाएगी, तो मान दो आप, X Axis से इसकी जो distance हैं, कितनी हैं, मान दो, X Axis पर, Origin से इसकी जो distance हैं, दोरी हैं, वो कितनी हैं, X, ठीके जी, और देखो, Y Axis पर, इसकी जो Origin से distance हैं, मान दो, कितनी हैं, Y, ठीके जी, और Z Axis पर, इसकी जो Origin से distance हैं, वो मान दो, कितनी हैं, Z, ठीके जी, ठीक है कितनी है Z ठीक तो आप बताओ इसके coordinates क्या क्या होंगे coordinate क्या होंगे इस point के निर्देसांग क्या होंगे कितने हो जाएंगे X, Y, Z यानि ये point P जो है ये situated है X axis पर origin से X distance पर Y axis पर origin से Y distance पर और Z axis पर origin से Z distance पर तो यानि आपने इस set of coordinate axis की help से इस निर्देस तंत्र की साहता से यानि इस निर्देसांग अक्सों की साहता से उसके set की साहता से आपने क्या क्या उसके समुच्चे की साहता से क्या ज्याद कर लिया किसी कन की इस्थिति को ज्याद कर लिया ठीक है किसी particle की position को determine कर लिया ठीक है तो यह जो set है coordinate axis का यह जो समुच्छे है किसका निर्दे सांक अक्सो का इसे ही आप निर्दे स्तंत्र या frame of reference कहते हैं ठीक है clear है तो देखो क्या हो जाएगी इसकी definition the set of coordinate axis ठीक है जी एक्सिस clear है axis axis होता है उसका plural होता है axis ठीक है जी बहुवचन तो axis 3 है ना तो बहुवचन आएगा plural तो the set of coordinate axis ठीक है जी by help of which जिनकी साहता से आप क्या ग्याद कर सकते हो the position ठीक है जी of any particle can be determined clear है तो ऐसा set coordinate axis का जिसके साहता से आप किसी कर्ण की स्थिति को ग्याद कर सकते हो क्या कहलाता है is known as लिख देना आगे पूरा is known as frame of reference ठीक है जी क्या कहलाता है frame of reference कहलाता है निर्देस्तंत्र कहलाता है तो आप लिख देंगे हिंदी में यदि कोई समझना चाहरा है तो तो क्या कहेंगे निर्देसांक अक्सों का वह समूँ जिसकी साहता से किसी कर्ण की स्थिति को ग्याद किया जा सकता है क्या कहलाता है निर्देस्तंत्र कहलाता है ठीक है जी बात सुन आई तो जैसा कि आप सभी जानते ही है हमारी क्लास बाइलिंग्वल होती है क्योंकि मैं जानता हूँ इस बात को बहुत अच्छे से कि जो BSC दे स्टूडेंट्स रहते हैं वो अधिकांस हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स BSC करते हैं तो उनकी समस्या रहती है यदि क्लास इंग्लिस टू इंग्लिस रहेगे बिल्कुल तो इसकारण हम हिंदी और इंग्लिस दोनों साथ लेके चलते हैं और इसके लिए आप हमारा होंसला भी बढ़ाते हैं प्रिसंसा भी करते हैं और बाकी देखो अपने आप पता नहीं चल पाता है कि क्या हमें कम्या है क्या हमें सुधार करने की आप सकता है तो आप लोग comment section में comment box में बताया करिए कि इस तरीके से आपको ये सुधार करने की आप सकता है ताकि हम पूर्ण बने perfect बने क्योंकि दूसरा जब बताता है तभी बता चलता है तो इसलिए आप लोग इस बात से प्रसंद रहते हैं आप लोग इस बात से संतुष्ट हैं कि इंग्लिश के साथ साथ हिंदी भी है ना मैं बताने का प्रयास करता हूँ तो ये आपकी एक basic आउशकता है जिसे मैं ध्यान में रखता हूँ ठीके जी तो कुछ student से इंग्लिश मेंडियों के हो तो वो सहयोग करेंगे ठीके जी मतलब हिंदी से irritate नहीं होंगे वो अपने काम की इंग्लिश language को सुन लेंगे ठीके तो मैंने कहा coordinate axis का ऐसा set जिसकी help से position किसी particle की determine की जा सकती है क्या कहलाता है coordinate axis का frame of reference कहलाता है ठीके जी हिंदी में बता दिया clear है तो आपको पहले definition लिखनी है फिर diagram बना रहा है और आईए इसका position vector क्या होगा इस point P का तो देखो then position vector position vector आप जानते हूं mathematical physics में first time में आप नहीं पढ़ा था जिसे आप इस्थिती सदिस कहते है बहिए किसी particle की position को बताने के लिए जो vector use किया जाता है उसे आप position vector कहते है ठीके जी उसे आप इस्थिती सदिस कहते है तो position vector of point P point P कह दो particle का नाम हो सकता है particle P कह दो तो कितना हो जाएगा vector r बराबर हो जाएगा x i cap plus y j cap plus z k cap हो जाएगा नहीं x क्या है x axis पर distance है particle की y क्या है y axis पर distance है particle की और z क्या है z axis पर distance है particle की i cap j cap k cap क्या है आप जानते हैं इने कहते हैं orthogonal unit factors ठीक है जी लंब कोण यह एकांग सदिस आपको पता होना चाहिए x axis के अलोंग unit vector है orthogonal unit vector y cap होता है y axis के अलोंग होता है j cap और z axis के अलोंग होता है k cap orthogonal unit vector लंब कोण यह एकांग सदिस ठीक है जी तो यह हो जाएगा position vector इस particle का position vector है यह इस particle का और इस position vector की help से आप इस particle यदि यह particle motion कर रहा है गती कर रहा है तो आप इसकी velocity भी find कर सकते हैं कैसे तो देखो आप differential करें यह differential ना भी करें velocity आप find करना चाहरे हैं तो vector v बराबर आपको पता है क्या होता है displacement upon time interval vector r displacement है विस्थापन है तो displacement upon time interval क्या होता है विस्थापन बटिस समेंतराल क्या होता है vague velocity तो आप यहाँ पर d upon dt और vector r की value रखे x i cap plus y j cap plus z k cap अलग-अलग हो जाएगा देखो vector v बराबर क्या हो जाएगा dx upon dt i cap plus dy upon dt j cap plus dz upon dt k cap इस तरीके से आप देख सकते हैं किसी particle की आप velocity भी frame of reference की साहता से ग्याद कर सकते हैं ठीके जी तो यह frame of reference के बारे मैंने आपको बताया इसके बाद heading डालो types of frame of reference ठीके जी इसका अपनी screenshot ले लिया होगा बाकी telegram पर telegram channel का link दे हुआ है video के description box में तो आप महां से telegram channel को जरूर जोइन कर ले क्योंकि आपको video classes का link और साथ में pdf notes lecture wise फिर unit wise ठीके जी कहां मिलेंगे telegram channel पर तो telegram channel जरूर जोइन करके रखें आप तो next heading डालो types of frame of reference यानि प्रकार types of आप frame of reference को reference frame भी कह सकते हो तो यह है types of frame of reference heading यानि की निर्देश तंत्र के प्रकार ठीके जी निर्देश तंत्र के प्रकार types किसके frame of reference के clear हैं तो यह दो type का होता है आप इसमें लिखेंगे frame of reference is of two types ठीके जी frame of reference केतने प्रकार के हैं दो प्रकार के हैं तो number first heading डालो inertial inertial frame of reference ठीके जी inertial frame of reference इसे आप हिंदी में क्या कहेंगे जड़त्विय जड़त्विय निर्देश तंत्र clear है तो यह जड़त्विय निर्देश तंत्र होता है ठीके जड़त्विय जड़त्विय या inertial आप जानते हैं ठीके जी तो एक word है inertial जिससे inertial बना और एक word है हिंदी में जड़त्व जिससे जड़त्विय सब्द बना तो inertial या जड़त्व इसके धारना आप सुनें हाला कि ये सब्दाप के लिए नया नहीं है इसके बारे में आपनी study की होगी 11th class में भी और Newtonian mechanics में भी ठीक है और Newton का first law इसी को समर्भित है इसी से related है तो inertia क्या है किसी body की वो property है जिसके कारण जो body है वो यदि rest में है तो rest में रहती है और यदि motion कर रही है तो motion करती रहती है ठीक है जी तो यानि if a body is at rest it will remain at rest ठीक है जी if a body is in motion तो it will remain in motion ठीक clear है इसकी हिंदी क्या हुई कि यदि कोई वस्तू इस्थिर अवस्ता में है विराम अवस्ता में है तो वह विराम अवस्ता में रहना चाहती है यदि कोई वस्तू गतिमान अवस्ता में है तो वह गतिमान अवस्ता में रहना चाहती है ठीक है जी वस्तू के इस गुण को जड़त्व कहते है this property of the body is known as inertia clear है यानि कोई भी body अपनी स्थिती में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है यह जो गुण है वस्तू का कि अपनी स्थिती में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है वस्तू के इस गुण को जड़त्व कहते है ठीक है everybody opposes the change in its state अपनी स्टेट में होने वाली चेंज का क्या करती है अपोज करती है बोडी रेस्ट में तो रेस्ट का रेस्ट में जो परिवर्तन करना चाहरा है रेस्ट से रेस्ट क्या है एक स्टेट है अवस्था बोडी की तो वो रेस्ट से मोशन में लाना चाहरा है यानि रेस्ट को चे यानि motion में यह position में state में होने वाले change का oppose करती है, प्रती एक body, तो body की इस property को आप क्या कहते है, inertia, और inertia से ही word बना आपका inertial, ठेके जी, तो इसका मतलब ऐसा frame of reference, है ना, जिसमें inertia की property हो, जिसमें inertia की property हो, जिसमें जडत्व का अगुण हो, ऐसा निर्देश तंत्र, क्या कहला पाएगा, जडत्व निर्देश तंत्र या, inertial frame of reference, ठेके जी, और inertia की property किस में होगी, तो उसमें होगी, दो word है, या पहले एक word सुनो, inertia की property उसमें होगी, उस body में होगी, जो unaccelerated होगी, ठेके जी, जो unaccelerated होगी, उस body में inertia की property होगी, यानि कि हिंदी में कहेंगे, एत तवरित का मतलब, जिसमें तवरन नहीं है, unaccelerated का मतलब है, जिसमें acceleration नहीं है, ठेके जी, इन दोनों का ही मतलब है, कि a बराबर क्या है, 0, एत तवरित मतलब तवरन नहीं है, तो a बराबर 0, unaccelerated मतलब, कि acceleration नहीं है, तो a बराबर 0, clear है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ, acceleration a बराबर, त्वरण a बराबर 0, कब होगा? तो दो स्थितिया बनेगी यहां से भी, तब होगा, number first, जब बोडी, देखो, acceleration 0 होने का मतलब है, त्वरण 0 होने का मतलब यह है, देखो, त्वरण कब उत्पन होता है बोडी में, acceleration कब produce होता है? जब बोडी की speed बढ़ती है, आप जानते हैं, somethinaculation क्या है, speed के बढ़ने कोई तो acceleration कहते हैं, गती के चाल के वेग के बढ़ने कोई तो तोरन कहते हैं इसका मतब चाल नहीं बढ़ रही है इस्पीड वैलोसिटी नहीं बढ़ रही है और नहीं बढ़ रही है तो दो स्थित्यों में नहीं बढ़ती या तो body किस में हो rest में हो तो speed नहीं बढ़ रही है ठीक है, हिंदी में इसे कहते हैं विराम, रैस्ट को, और ये यूनिफोर मोशन को कहते हैं, एक समान गती, ठीक है, आप खुद बताओ, एक्सलरेशन कब नहीं होगा बोड़ी में, जब वैलोसेटी ना बढ़े हैं, मैंने बताया और वैलोसेटी कब नहीं बढ़ेगी, जब बोडी या तो विराम यानि रैस्ट में हो और जब बोडी या जब बोडी यूनिफोर मोसन में हो यानि एक समान चाल से गती कर रही हो एक समान चाल से गती कर रही है तो स्पीड कहां बढ़ रही है तो इसका मतलब तब भी अक्सलरेशन जीरो और जब वो रैस्ट में है तब एक condition है, तो acceleration 0 और ये क्या कहलाएगा, unaccelerated body कैसी कहलाएगी, unaccelerated इन दोनों में से एक condition होनी चाहिए, या तो first या second, और का अर्थ या ठीके जी, तो दोनों में से एक condition पूरी हो रही है तो acceleration 0 है, और acceleration 0 है तो unaccelerated है, ठीके जी, तो अंदर property पाया जाते है, inertia की इसी कारण, वो frame of reference कहलाता है inertial frame of reference, ठीके जी, clear है यानि ऐसा निर्देश तंतर जो एत्वरित होता है उसे के अंदर property गुण पाया जाता है जड़त्व का, और तभी वो frame of reference तभी वो निर्देश तंतर क्या कहलाता है जड़त्व के निर्देश तंतर, ठीके जी और un-accelerated के साथ एक word वोरियोज होता है non-rotating इसे हिंदी में कहते हैं, ए घुर्णी ठीके जी, ए घुर्णी तो non-rotating का क्या मतलब है non-rotating का मतलब ए घुर्णी यानि जो घुर्णन गती ना कर रहा हो एसा frame of reference, एसा निर्देश तंतर यानि जो rotating motion या rotational motion ना कर रहा हो ठीके क्योंकि rotational motion होगी कैसी motion है तो acceleration produce हो जाता है ठीके जी, rotational motion होती है तो आपको पता है acceleration produce हो जाता है और acceleration produce नहीं होना चाहिए तो body कैसी है यदि frame of reference non-rotating है और un-accelerated है तो frame of reference कहलाता है inertial frame of reference ठीके, सारी बात समझाने का सारी ये है हिंदी में कहें तो यदि निर्देश तंतर ए तवरित है और ए घुर्णी है तो वो कहलाता है जड़त्वे निर्देश तंतर clear है तो इसकी definition आप क्या लिख सकते है हिंदी में सुनो वह निर्देश तंतर जो ए तवरित तथा ए घुर्णी होता है क्या कहलाता है जड़त्वे निर्देश तंतर कहलाता है ठीके जी इंगलिस में क्या कहेंगे the frame of reference ठीके जी which is un-accelerated और un-accelerated दो तरीकों से हो सकता है तो bracket में लिख देना which is un-accelerated bracket में क्या लिखेंगे at rest और in uniform motion bracket बंद क्या हैगा and un-accelerated तो हो गया and non-rotating कौमा लगाना is known as inertial frame of reference ठीके ऐसा frame of reference क्या कहलाता है inertial frame of reference क्या कहलाता है clear है तो बात समभाई यानि आप क्या कह सकते हो the frame of reference which is un-accelerated and non-rotating और un-accelerated के bracket में मैंने बताई दिया क्या लिखना है तो ऐसा frame of reference जो un-accelerated है और non-rotating है वो आपका क्या कहलाता है inertial frame of reference कहलाता है ठीके ये बात आपको बिल्कुल अच्छे समझ में आ गई होगी अब देखो चूंकि acceleration तो 0 है है ना यहां तक आप screenshot ले सकते हो बाकी मैंने language भोल दी है किस तरीके लिखना है और बाकी आपको PDF notes मिलेंगे ही देखो अब चूंकि acceleration क्या है 0 है तो देखो समझ दो because acceleration है ना is 0 acceleration 0 है तो आप खुद बताओ मुझे acceleration 0 होने का मतलब क्या है body में acceleration नहीं है याणी speed नहीं बढ़ रही है velocity नहीं बढ़ रही है और velocity नहीं बढ़ रही है तो इसका मतलब क्या है velocity कब बढ़ती है जब force लगता है इसका मतलब कोई भी external force नहीं वर्क कर रहा है तो इसका मतलब है no external force is applied no external force is applied on the body body पर कोई भी external force कोई भी variable कारिये नहीं कर रहा है इसका रती ही हुआ क्योंकि acceleration कैसा है 0 है इसका मतलब क्या हुआ external force ना लगने का मतलब यानि vector f 0 है और vector f 0 होने का मतलब vector f क्या हो जाएगा f x i cap plus fy j cap plus f z k cap तिन component होते है ठीक है तो इसका मतलब है vector f 0 कब है ये वाला भी ये वाला भी ये वाला भी तिनो component कैसे होंगे 0 इसका मतलब है f x b 0 है fy b 0 है f z b 0 है ठीक है जी f x 0 है आप फोरूला जानते है f बराबर होता है m में इसका मतलब है ऐसे लिख सेटकर m into a x बराबर 0 ठीक है जी यहां क्या m into a y बराबर 0 और यहां क्या हैगा m into a z बराबर 0 clear है तो m तो 0 के पुन पहुँच जाएगा तो यहां से निसकर्स क्या निकलेगा कि a x भी 0 है a y भी 0 है और a z भी 0 है तीनों के 0 होने का क्या मतलब है ठीक है जी तीनों के 0 होने का मतलब यह है कि acceleration x एक्सिस के यलोंग भी y एक्सिस के यलोंग भी z एक्सिस के यलोंग भी तीनों एक्सिस के यलोंग जो acceleration है वो कैसा है 0 है ठीक है जी और acceleration 0 है तो आप मुझे खुद बताओ acceleration 0 है तो इसका मतलब acceleration का एक formula है देखो यहां से बताता हूँ dv upon dt क्या होता है a होता है तो a की जगे आप क्या दिख देंगे a x की जगा dvx upon dt बराबर 0 यहां से dvy upon dt बराबर 0 ठीक है जी और यहां से क्या आएगा dvz upon dt बराबर 0 clear है देखो differential 0 है तो आपको इक बता है भई आपको इक बता है कोई एक constant है उसका differential 0 होता है ठीक है जी कोई एक constant है उसका differential क्या है 0 तो आप opposite भी तो खह सकते हो जिसका differential 0 है वो क्या है constant इसका मतलब vx का differential 0 हो ही तो इसका मतलब vx कैसा है constant बात जी आपको जाए vy का differential 0 आ रहा है तो vy में क्या है constant ठीक है जी और vz का differential 0 आ रहा है तो vz भी क्या है constant बात संवां जPlay इसका सिद्धा सा मतलब ये है कि inertial frame of reference पे जो velocity है है ना particle की वो कैसे रहती है constant और ये बात तो मैंने बताया कि non uniform motion uniform motion है uniform motion में तो velocity constant रहती है और velocity constant है ठीके जी इसका मतलब है कोई भी force नहीं लग रहा है ठीके जी uniform velocity है है ना यानि charge speed change नहीं हो रही है ठीके जी तो यहां से जो निसकर्स निकला वो आप लिख लो क्या लिखेंगे देखो यहां से क्या लिखेंगे कि velocity कैसे रहेगी constant रहेगी है ना तो मैं चलो लिखी दूँ देखो so velocity ठीके जी कैसी होगी constant velocity remains remains माने रहती है constant ठीके जब तक velocity constant रहती है जब तक कि external force ना लगाया जाए देखो external force कहां लगाया जा रहा है तभी तो external force 0 है velocity constant है तो कब तक रहती है until the external force ठीके जी until the external force is applied जब तक variable ना लगाया जाए ठीके जी यह मत सोचना कि note नहीं लगाया until negative sense देता है जिसमें until के बाद note नहीं लगता है यह grammar का एक रूल है तो देखो velocity कब तक तब तक constant रहती है जब तक external force है ना body पर ना लगाया जाए is applied on the body जब तक body पर ना लगाया जाए external force तब तक क्या रहती है velocity constant रहती है clear है और आपने यह लोग पढ़ा होगा यह क्या है आप खुद बताएं आपको याद आजाएगा कि if a body is at rest it will remain at rest if a body is in motion it will remain in motion until the external force is applied ठीक है समझ गए हिंदी में सुने कोई बस्तू यदि विरामा वस्ता में है तो विरामा वस्ता में रहती है यदि कोई बस्तू गतिमान वस्ता में है तो गतिमान वस्ता में रहती है कब तक जब तक कि उस बस्तू पर कोई बाहियेबल ना लगाया जाए ये कौन सा नियम है कौन सा लो है आपको याद होना चाहिए it is newton's first law भई rest में है तो rest में रहेगी rest की बात छोड़ो velocity की बात चल रही है और motion में है तो motion में रहेगी motion में रहने का मतलू uniform motion में है तो uniform motion में रहेगी ठीकें جी कब तक जब तक की force ना लगाया जाए तो velocity uniform motion में रहने का मतलू velocity constant रहेगी कब तक जब तक force ना लगाया जाए तो ये बात तो गोई है किस जो उस लो है और वो लो कॉन सा है newton's first law जड़त्व का नियम है clear है तो इसका मतलब यहां से एक बात और सिद्ध हो गई कि inertial frame of reference में Newton के नियमों का पालन होता है ठीके जी तो आप एक बात उड़े देंगे hence in inertial frame of reference Newton's laws are followed है ना follow किये जाते है Newton की नियम पालन Newton की नियमों का पालन किया जाता है किसमें जड़त्वे निर्दे स्तंत्र में clear है और यह बात हमने समझी first law के first law के पालन करने से first law के follow करने से clear है और हाँ inertial frame of reference का example देखना चाहे तो example हो जाएगा एक frame of reference ठीके जी एक ऐसा frame of reference जो situated है Situated क् offer a star किसी star पर situated frame of reference frame of reference frames यानिकि निर्दे स्तंत्र तो जो कहा situated है किसी SAR पर निर्दे स्तंत्र यादि वोही set of coordinate axis वोही तो है निर्देसां कक्षों का सम्हूँ वोही तो frame of reference है तो यह यही किसी star पर situated हो तो ये किसका एक्जाम पता हो, स्टार पर क्यों क्योंकि स्टार पर दोनों बाते पूरी होंगी जो सर्थ हैं, एक तो non accelerated का है ना, un accelerated का एत्वरित का, अब स्टार में motion तो है नी, तो वो तो rest में है ठीके जी, या galaxy के चार ओर star चक्कर लगाता भी है तो वो तो uniform motion से लगाता है ठीके जी, तो इसका मिलब क्या हुआ un accelerated तो रहेगा star, एत्वरित तो रहेगा तो वो star तो पूरी हो रही है, दूसरी बात है non rotating, यानि agony, तो star rotation कहां करते हैं star तो fix रहते हैं तो दोनों ही बात पूरी होती है कहां पर, यदि कोई frame of reference situated है, किसी star पर है, किसी star पर clear है, तो मैंने inertial frame of reference आपको पढ़ा दिया है, पूरे विस्तार में ठीके जी, इससे विस्तार अब और क्या होगा, ठीके कर लेंगे आप इसे इससे आपका कुछ नहीं बचेगा चाहे आपका MCQs type of, objective type of paper और subjective में तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, दोसरा point क्या है non आ जाएगा बस ठीके जी, number second हो जाएगा non inertial frame of reference और हिंदी में बात करें तो यहाँ पर a आ जाएगा बस, a जड़त वी है ठीके जी, और मैंने दो word आपको बताये थे, एक word बताये था un accelerated तो उसकी जगे word अब क्या जाएगा उसकी जगे word आ जाएगा accelerated, a हट जाएगा वो un hट जाएगा और हिंदी में a तवरित था तो a हट जाएगा, तवरित और दूसरा word था non rotating, non हट जाएगा बस, rotating हो जाएगा यानि हिंदी में कहेंगे तो घोड़नी हो जाएगा, ठीके जी यानि इस बार accelerated होना चाहिए acceleration होना चाहिए यानि इस बार rotational और इस बार rotational motion होनी चाहिए, rotating होना चाहिए ठीके जी तो इस type का जो frame of reference है है ना, कैसे कहेंगे the frame of reference which is accelerated and rotating is known as क्या कहलाता है, non-inertial frame of reference clear है क्या कहलाता है, known as is known as non-inertial frame of reference ठीके जी, हिंदी में क्या कहेंगे वह निर्देस तंत्र जो त्वरित तथा घूरनी होता है क्या कहलाता है, ए जड़त में निर्देस तंत्र कहलाता है बात समझ मारी आपको और इसका example क्या हो जाएगा हाँ, इसमें देखो उसमें Newton के नियमों का पालन होता है इसमें Newton के नियमों का पालन नहीं होता तो आप ये भी लिख सकते हो कि इस निर्देस तंत्र में Newton के नियमों का पालन नहीं होता, यानि कि in this frame of reference, Newton's laws are not followed, है ना इसमें पालन नहीं होता है उनका ठीके जी, उसका पोजिट है ना और हाँ, example की बात करें तो ए frame of reference एक ऐसा frame of reference ठीके जी, जो situated है situated है ना, to the या related to the है ना, own दा लेखो situated लेख रहे हो तो, own दा या own, a air plane किसी air plane, वायो यान पाल है ना, situated, लेकिन वायो यान भी खड़ावा नहीं होना चाहिए, या uniform motion से motion करता हो नहीं होना चाहिए, कैसा होना चाहिए in the position of in the position of take off ठीके जी take off की position में होना चाहिए ठीके जी, क्यों? क्योंकि जब take off करेगा, तो आप खुल दताओ उसकी speed बढ़ती भी होगी बढ़ती भी speed होगी, तो acceleration होगा तो इसका मतलब, वो accelerated है इस कारण से, तो due to being accelerated ठीके जी, due to being accelerated यानि इसका मतलब क्या हुआ? तोरित होने के कारण एक उडान भरता हुआ एक उडान भरते हुए वायो यान पर इस्थित निर्देश तंत्र, किसका उधारन है? एजड़ती निर्देश तंत्र का नोनिर्देश फ्रेम ओफ रेफरेंस का अग्जामपल है, ठीके, एक ऐसा फ्रेम ओफ रेफरेंस जो सेच्बेटिड है एरप्लेइन पर ठीके, और एरप्लेइन कैसा है? तो एरप्लेइन खड़ा हुआ नहीं या उनिफॉर्मोशन से चलता हुआ नहीं बलकि टेक ओफ की पोजिशन में जब वो उडान भरता है क्योंकि जब उडान भरता है तो उसकी स्पिर्ड बढ़ती है और उसमें अक्सलरेशन होता है तो वो एक्सलरेटर रहता है ठीके जिए? तो इस टाइप से ये आपका और नो रिटर्चल फ्रेम ओफ रफरेंस भी कंपलेट होता है ठीके जी? तो आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं ठीके जी? आपके कोई क्वेरी हो आपको कोई कुश्चन हो तो आप कमेंट बोक्स में बता सकते हैं बाकी टेलिग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है वीडियो की डिस्क्रिप्शन बोक्स में वहाँ से जोइन्टरिय टेलिग्राम चैनल और आगे पीडिएफ नोट्स ये वीडियो लेक्चर के लिंक और बहुत सारी सुविधा हैं जो मैं आपको बताता हूँ जैसे की पुराई वर्सों के अंसोल्ट पेपर आपको मिल जाते हैं टेलिग्राम चैनल पर और साथ में जब आपके एक्जाम आते हैं तो अधर उनिवस्टीज के एक्जाम पेपर की पेडियेफ भी आपको मिल जाती है बुक आदी की PDF भी आपको मिलती रहती है ठीके जी तो सब बाते है ना मैं कर चुका हूँ मैंने कोई question हूँ तो आप comment box में बता सकते हैं ठीके जी और पृतिकरिया आवस्य दीजिएगा कि आपको समझ में आया है या नहीं आया है लेक्चर देखकर कैसा लगा है आवस्य बताईए उससे होसला बढ़ता है ठीके जी तो आप लोग अच्छे से अपनी पढ़ाई को जारी रखेंगे और आपका support बहुत आवस्यक है आप support करते हैं तो motivation मिलता है ऐसा लगता है कि हाँ मेहनत करके लेक्चर को जारी रखना चाहिए और एक होसला बना रहता है एक प्रेड़ना बनी रहती है ठीके जी तो इनी बातों के साथ आज के लेक्चर को complete करते हैं और next लेक्चर में मिलते हैं अच्छे से पढ़ाई को जारी रखिए तब तक के लिए all the very best